गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम लोग बात करेंगे, हम लोग बात किए थे, हम लोग लेक्चर वन की बात किए थे, चैप्टर नंबर टू के लेक्चर वन में। लेक्चर वन में हम लोग ने इवेंट पढ़ा था, ट्रांजैक्शन पढ़ा था, डेटर पढ़ा था, क्रेडिटर पढ़ा था। अब हम लोग को पढ़ना है फिफ्थ वाला पॉइंट, क्या एसेट पढ़ना है। एसेट के बारे में हम लोग पढ़े हैं। Asset are the assets are the valuable resource, valuable and economical resource of enterprises. यानी एसेट किसी बिजनेस का वैल्यूएबल और इकोनॉमिकल रिसोर्स होता है। वैल्यूएबल मतलब जिसको कोई वैल्यू हो, इकोनॉमिकल का मतलब जिससे हमको फ़ायदा मिले, जिससे कुछ बेनिफिट मिले। यानी एसेट वो होता है जिसमें बिजनेस में उसकी कुछ वैल्यू हो और वो उससे हमको कुछ बेनिफिट अराइज हो, उसको हम इकोनॉमिकल यानी रिसोर्स ऑफ इंटरप्राइजेस कहते हैं। Asset are the valuable, value मतलब कुछ वैल्यू हो एंड इकोनॉमिकल और कुछ क्या हो, फ़ायदा मिले, रिसोर्स ऑफ इंटरप्राइजेस यानी बिजनेस का ऐसा रिसोर्स जिसकी कुछ वैल्यू हो और इससे कुछ हमको पैसा मिले, कुछ इनकम जनरेट हो, उसको हम लोग एसेट बोलते हैं। एसेट वैल्यूएबल और इकोनॉमिकल रिसोर्स होता है बिजनेस का, उसको हम एसेट कहते हैं। फिर एसेट दो तरीके का होता है, एक इंटेंजिबल होता है, दूसरा टेंजिबल एसेट होता है। पहले हमने intangible, intangible which can not be seen और टच, जिसको ना हम छू सकते हैं ना ही हम देख सकते हैं, ना ही हम उसको छू सकते हैं ना ही हम उसको देख सकते हैं। जैसे हम बात करें पेटेंट, कॉपीराइट, गुडविल। अब पेटेंट की बात करें, कॉपीराइट की बात करें तो ये एक बुक है, उस बुक से हम देखते हैं कि पेटेंट कैसे। जैसे यहाँ पे लिखा है कॉपीराइट, कॉपीराइट में लिखा है कि M C Grew Hill Education India Private Limited, इस कंपनी ने इस बुक को कॉपीराइट करवा लिया है कि इस बुक को छापने का अधिकार सिर्फ इस कंपनी के पास है। किसके? एम सी ग्रू हिल एजुकेशन। जैसे इस बुक को कौन छापा है? एम सी ग्रू हिल एजुकेशन ने ही इसको छापा है, तो उसके पास यह कॉपीराइट मतलब किसी चीज़ को कॉपी करने का अधिकार कॉपीराइट हो गया। पेटेंट, पेटेंट का मतलब जब कोई भी टेक्निकल चीज़ है, जैसे मान लीजिए कोई कंप्यूटर में कोई सॉफ्टवेयर रिसर्च हो गया तो उसका पेटेंट करवा लेंगे कि इसका, इसको किसी को डाउनलोड करने से पहले, यूज करने से पहले हमसे क्या लेना होगा, परमिशन, उसका पैसा देना होगा, तो उसको हम लोग बोलते हैं पेटेंट। और गुडविल, गुडविल का मतलब होता है नाम, रेपुटेशन। किसी का क्या होता है, नाम या रेपुटेशन की बात करें, किसी का इज्जत, नाम हो, जैसे रिलायंस है, रिलायंस की क्या है, गुडविल ज़्यादा, उसका रेपुटेशन ज़्यादा है, मतलब गुडविल ज़्यादा है। फिर बात करें थे हम लोग टेंजिबल एसेट की। Tangible which can be touch और सीन, जिसको हम छू भी सकते हैं और देख भी सकते हैं। तो ये दो तरीके से होता है, फिक्स एसेट होता है, करंट एसेट होता है। फिक्स एसेट होता है life is more than one year, जिसकी लाइफ एक साल से ज़्यादा होती है। और करंट एसेट होता है जिसकी लाइफ एक साल से कम होती है। जैसे एक साल से ज़्यादा लाइफ किसकी हो सकती है बिजनेस में, जैसे बिल्डिंग हो गया, मशीन हो गया, फर्नीचर हो गया, ये सारी चीज़ें हमारे बिजनेस में लगा हुआ एसी हो गया, कूलर हो गया, फ़ैन हो गया, बिल्डिंग हो गई, ये सारी चीज़ें क्या एक साल से ज़्यादा तक हमारे बिजनेस में फ़ायदा देती हैं, इसलिए इसको हम फिक्स एसेट कहते हैं, जिसकी लाइफ क्या होती है, एक साल से ज़्यादा होती है। जिसकी लाइफ एक साल से कम, जैसे डेटर हो गया, कैश हो गया, प्रीपेड एक्सपेंस। प्रीपेड एक्सपेंस मतलब प्री मतलब पहले और पेड मतलब दे दिया, कोई खर्चा एडवांस में दे दिया। जैसे हमारे यहाँ कोई काम करता है वर्कर और कहता है मेरे घर को ज़रूरत है, तो उसको एडवांस में कुछ पैसा दे दिया, तो उसको प्रीपेड एक्सपेंसेस के नाम से जानते हैं। यानी ऐसे खर्चे जिसको करने से एक साल के कम के लिए फ़ायदे मिलते हैं उसको हम लोग करंट एसेट, और ऐसे एसेट जिसको खर्चे करने से हमको एक साल से ज़्यादा का बेनिफिट मिलता है उसको हम लोग फिक्स एसेट का नाम देते हैं। यहाँ पे हम लोग सिक्स की बात करें कैपिटल का। Capital amount invested in the firm in the firm is known as a capital. यानी बिजनेस के अंदर जो भी पैसा लगाया जाता है, जो भी पैसा लगा के बिजनेस शुरू किया जाता है, स्टार्ट किया जाता है। जैसे बात करें बिजनेस है, बिजनेस के अंदर कोचिंग चलानी है, वो मेरा बिजनेस है, कोचिंग चलाना है तो वहाँ पे फर्नीचर लगाना पड़ेगा, कंप्यूटर लैब बनाना पड़ेगा, computer field, ground, land, building, ये सारी चीज़ें बनानी होंगी। ये सारी चीज़ें बिजनेस के, के लिए क्या होगी, कैपिटल होगी। यानी कुछ भी हम बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं प्रॉफिट के लिए तो उसको हम बोलते हैं क्या चीज़, capital. Amount invested in the firm is known as capital. Business के अंदर जो भी हम पैसा लगाते हैं उसको हम लोग कैपिटल के नाम से जानते हैं। फिर कहता है ड्राइंग, इसी का पार्ट है ड्राइंग। ड्राइंग की बात करें तो ड्राइंग बोलता है कि ड्राइंग के लिए हम लोग बात करें तो ड्राइंग के लिए बोलता है कि मनी और गुड्स, मनी और गुड्स, मनी या गुड्स दोनों में withdrawn by the businessman for the personal use is called drawing. जब कोई बिजनेसमैन अपने खुद के यूज के लिए, अपने पर्सनल यूज के लिए बिजनेस से कुछ पैसा या गुड्स, गुड्स मतलब क्या, जिस चीज़ का वो बिजनेस करता है, जैसे स्टेशनरी की शॉप है तो स्टेशनरी की शॉप जो स्टेशनरी वहाँ रखी होगी, कॉपी, किताब, पेन, पेंसिल, वो सब चीज़ें उसके लिए गुड्स होंगे। यानी कि कोई भी बिजनेसमैन गुड मनी, पैसा या गुड्स, जिस चीज़ का वो बिजनेस करता वो विड्रॉन बाय the businessman, कौन निकालता है, बिजनेसमैन अगर निकालता है for the personal use is called drawing, अपने खुद के यूज के लिए तो उसको हम लोग ड्राइंग बोलते हैं। जब कोई बिजनेसमैन अपने खुद के यूज के लिए कुछ पैसा निकालता है तो उसको क्या बोलते हैं, ड्राइंग बोलते हैं। फिर बात है एक्सपेंडिचर की, तो एक्सपेंडिचर दो तरीके से होता है, एक कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, एक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है। कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब ऐसा खर्चा जिसको करने से जिसके बेनिफिट एक साल से ज़्यादा मिलती है उसको हम कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलते हैं। जैसे मैं बात करूं, मैं बिल्डिंग खरीद लूँ तो बिल्डिंग से बेनिफिट हमको एक साल से ज़्यादा मिलेगा, फर्नीचर खरीद लूँ तो एक साल से ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, मशीनरी खरीद लो तो एक साल से ज़्यादा का बेनिफिट मिलेगा, उसको हम लोग कैपिटल एक्सपेंडिचर। जैसे benefit of expenditures Is received more than one year, एक साल से ज़्यादा का बेनिफिट मिलता है तो उसको हम लोग कैपिटल एक्सपेंडिचर के नाम से जानते हैं। जैसे purchase of land, purchase of machinery, purchase of building, construction of building. Building हम बनाते हैं तो भी और ख़रीदते हैं तो भी दोनों कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा, क्योंकि इसकी बेनिफिट एक साल से ज़्यादा के लिए मिलेगी। फिर है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की बात करें तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में क्या आता है, benefit of expenditure received less than one year, जिसकी बेनिफिट एक साल से कम के लिए मिलती है, एक साल से कम के लिए मिलती है, उसको हम लोग रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के नाम से जानते हैं। जिसकी बेनिफिट एक साल से कम के लिए मिलती है उसको रेवेन्यू। जैसे हम बात करें, हम लोग रॉ मटेरियल खरीद के लाएँ, कुछ बना दिया और उसको बेच दिया, एक साल से ज़्यादा के लिए नहीं रखने के लिए रॉ मटेरियल खरीदते हैं। जैसे स्टेशनरी की दुकान है, स्टेशनरी की दुकान पे स्टेशनरी खरीद के लाते हैं बेचने के लिए, तो उसको हम लोग बात करते हैं स्टॉक की, उसको बात करते हैं हम लोग स्टॉक, स्टॉक की बात करते हैं, गुड्स की बात करते हैं। ये गुड्स हमारे लिए क्या होगा, करंट एसेट, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होगा, क्योंकि गुड्स खरीद के लाते हैं और उसको बेच देते हैं, बेचने के लिए लाते हैं तो रेवेन्यू। रेंट हम लोग पे कर देते हैं, एक साल से कम का ही पे करते हैं, वेजेज पे करते हैं, हर महीने हर दिन का पे करते हैं, तो ये सब क्या है, ऐसा एक्सपेंडिचर जिसकी बेनिफिट एक साल से कम का मिलता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। इसी तरह से रिसीप्ट होता है। रिसिप्ट जो होता है वो भी दो तरीके से होता है, कैपिटल रिसिप्ट होता है, एक रेवेन्यू रिसिप्ट होता है। कैपिटल रिसिप्ट में क्या होता है, ऐसा कहता है, ऐसा बेनिफिट, ऐसा कैपिटल रिसिप्ट का मतलब होता है कि हम बिजनेस के हट के जो पैसा कमाते हैं। जैसे मान लीजिए स्टेशनरी की शॉप है, स्टेशनरी की शॉप में एक एसी लगी हुई है, उस एसी को हमने दस हज़ार का ख़रीदा था, लेकिन दो तीन महीने बाद उसको मैंने फिर से उसको पंद्रह हज़ार में बेच दिया सेकेंड हैंड ही, तो वो बताएंगे पाँच हज़ार का फ़ायदा हुआ, तो उसको हम लोग बोलेंगे क्या चीज़, कैपिटल रिसिप्ट बोलेंगे। एसी लगी थी बिजनेस में, फ़ैन लगा था, उसको मैंने बेच दिया, लॉस में बेच दिया, चाहे जैसे बेचा, जो भी उस फ़ैन का पैसा मिलेगा, उस फ़ैन के पैसे को, जो भी फ़ैन का पैसा मिलेगा उस फ़ैन के पैसे को हम लोग बोलेंगे क्या चीज़ है, कैपिटल रिसिप्ट, क्योंकि बिजनेस से हट के। लेकिन स्टेशनरी की अगर दुकान है, स्टेशनरी की दुकान और स्टेशनरी ही बेचते हैं और उससे जो पैसा मिलता है उसको हम लोग रेवेन्यू रिसिप्ट बोलते हैं, यानी receipt from the business operation, जिस चीज़ का हम बिजनेस करते हैं उससे जो पैसा मिलता है उसको हम लोग रेवेन्यू रिसिप्ट बोलते हैं। कैपिटल रिसिप्ट जो बिजनेस के हट के है, जैसे स्टेशनरी की दुकान, वहाँ पंखा लगा हुआ है, तो पंखे का हम बिजनेस नहीं करते, हम तो स्टेशनरी का बिजनेस करते हैं, लेकिन पंखा अगर बेच देते हैं तो वो हमारे लिए क्या होगा, कैपिटल रिसिप्ट होगा। लेकिन अगर हम स्टेशनरी बेचते हैं तो हमारे लिए रेवेन्यू रिसिप्ट होगा। ये रहा यहाँ तक का टर्म्स।